हेलो, लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था अनुसूची जया जा लिए छेतर और बटाः थी तो पांच मी अनुसूची चिसके बारे में Ļुआ मैंने आपके साहरे शाल भेटाम किया था пांच मी अनुसूची कि बारे में, जिन लोगों ने पढ़ा है तो प्लीज एक से दो पॉइंक यह कोशिश करें कि सिर्फ उंहीं को देखें उन new वह देखें हैं के चाहती अनूसूची एकक्षाम के लिए में खुड़ को देखें इंक यह उननीं को पार बहुत सारी की कोई ज़रूरत नहीं ओती हैं तो देखिए सबसे पहले जारा मैप में देख लें तो आपको थोड़ा याद रह जाएंगी चीजे अब आप यहाँ पर देखेंगी तो यह आपको दिख रहा है असम यह दिख रहा है आपको मिजोरम और यह दिख रहा है आपको क्या त्रिपोरा और यह क्या दिख रहा है मे तो आपका प्रिश्न बिल्कुल भी गलत ना हो तो ध्यान रखिएगा फिर से त्रिपुड़ा मिजोरम असम और क्या है आपका मेगाल है तो यह सारी चीजें हैं इनके बारे में अगर आप एक बार अच्छे से समझ लेंगे ठीक है ना अब देखते हैं कि इन जन जाती है छे कि अपने हिसाब से वह अपनी जो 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 जन जातियां हैं जो उनका कल्चर है, जो उनकी चीजें उनको वह संदक्षत रख सके और प्रशासन भी सुझारू रूप से चलाया जा सके तो इन जन जातिये छेत्रों को स्वाईत जिले के रूप में प्रशासित किया जाएगा और यदि किसी जिले में बिविन नसूचित जन जाती हैं, ऄलो अलग अलग जन जाती हैं, तो फिर क्या होगा तो उनके लिए राजपाल क्या करेगा राजपाल ऐसे च्षेत्रों को स्वायट च्षेत्र के रूप में भी विवाजित कर सकते हैं, मालों यहां पर कुछ अलग जन जाती हैं कुछ अलग जन जाती हैं कुछ अलग जन जाती हैं लेकिन यह छेत्र पूरा एक है तो इनको भी विभाजित कर सकते हैं कौन कर सकता है इसको राज्यपाल इसको विभाजित कर सकते हैं मैंने कहा राज्यपाल के लिए यहां पर जो का जाए जा सकता है और उंको हटाकर नया बना दिया या फिर वो किया करें कि दो या दो से अधिक जो हैं उनको मिलाकर एक साहत करदें। मालों अगर यहां पर कोई जंगी यहां पर कोई दूसरी जंग तो टो नहीं छाइगा तो इन छेत्रों के लिए कुछ अलग बेवस्था कर दी जाएगी इन दो को मिलाकर एक कर दिया अगर यहां पर सारी सिचुएशन सेम है तो इन दो को मिलाकर कर देंगी और कोई अलग भी नाम रख सकते हैं तो यह नाम बदलने का जो अधिकार है यह सब किसके पास है राजजपाल के पास है लेकिन वो क्यासे करेगा लोग अधिसूचना के द्वारा ही करेगा यह प्रिष्ट यहां से कि UPSC में स्पेशली स्टेटमेंट वाइज पूछे जाते हैं तो नबबे परसेंट लोग इसमें गच्चा खा जाते हैं कोश्चन गलत होने की संभावना हो जाती है अगर आप में ठंक से नहीं पढ़ा है तो इवेन UPSC में भी कई बार पूछे गए हैं प्रिष्ट आप पे को क्लियर रखना है अब परिषदों का कारे क्या होता है यह परिषदें क्या करती हैं भूमी वन नहर खेती गाउं का प्रशासन संपत्ति का उत्रादिकार विवह एवं सामाजिक रीतिरिवाज के संबंद में बिधी बना सकते हैं मतलब यह अपने आपको संदक्षत रखन के लिए सारे काम परिषदें कर सकती हैं राजिपाल इनको अनुमति देता है कि इनको भूराजस्य के निधारण और संग्रहन और कुछ ऐसे निश्चित टेक्स हैं वो लगाने की सकती भी प्राप्त होती है मतलब परिषदों को पूछा जाता है परिषदों के कार क्या है शटी अनसूची के एकॉर्डिंग तो आपको पता होना चाहिए परिषदों के बिवाद निप्टाने के लिए राजिपाल नियालय का गठन कर सकते हैं अगर दो परिषदे हैं अब आपस में उनके में कोई मनमुटाव हो गया है या कोई मत्वेद है मनमुटाव क्या उसको क्लियर करने के लिए एक नियालय का गठन भी राजिपाल कर सकता है अब परिषदों की बनाई गई गई बिदी लेकिन तब तक प्रभावी नहीं होगी जब तक कि राजपाल उसको अनुमति प्रदान ना कर दे इसका कॉंसेप्ट समझ ये देखिए क्या है अगर पर लागू कर दिया गया बिना राजपाल के अनुमति के तो क्या हो गया परिषदें ऊपर हो जाएंगी और राजपाल जो की केंदर का एजेंट है उसकी अनुस्तिति क्या हो जाएगी डाउन हो जाएगी जो कि क्या करेगा संगबाद को कहीं न कहीं एफेक्ट करेगा और तो चारु रूप से संचालन जो प्रिशाशन का है वो नहीं चल पाएगा तो जिन मामलों में कम से कम पांच वर्स का कारावास है उम्र कैद या मृत्युदेंट का प्रावधान किया गया है उन पर विचार करने के लिए न्यालय के पास शक्ति तो है लेकिन बिना राजपाल की सहमती के नहीं है तो राजपाल इसमें सहमती देगा तभी जाके जो परिशदों के बीच में बिबाद अगर है तो उनको निप्टाया जा सकेगा अब राजपाल के पास यह सकती भी है कि ऐसे छेत्रों के प्रशाशन की जांच के लिए वह एक आयोग भी बना सकता है एक चल रहा है या फिर नहीं सिक्षा हो गया चिकित्सा हो गया संचार हो गया जो भी और आवश्यक्ता है उन सभी को ध्यान में रखते हुए इन परिशदों का बिगटन भी किया जा सकता है यदि राजपाल को लगे कि भारत की सुरक्षा या लोग विवस्था के क्या है प्र देखी और समझा कि कितना जादा इसमें महत्वपूर चीजे हैं तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक और शेयर करना बिलकुल ना भूले अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए बाइबाइ दोस्तों नमस्कार